हे दोस्तों नमस्कार, मैं आपका दोस्त इंजीनियर कुमार मनीष स्वागत करता हूं आपके यूट्यूब चैनल Job India में। प्यारे दोस्तों, अभी अभी जो है आपके लिए बहुत ही बड़ी अपडेट निकल के आ चुकी है। जी हाँ दोस्तों, एक और ज़िले का रिजल्ट आ चुका है, UP NHM ANM भर्ती 2021। दोस्तों जो UP NHM की तरफ से anm की भर्ती निकाली गई है 5000 पदों पर, इसमें दोस्तों कुछ वेबसाइट में सर्वर चल रही थी डाउन, इसकी वजह से दोस्तों थोड़ा सा यहाँ पे डिले हो रहा था। लेकिन आज है दोस्तों 7 दिसंबर, अभी अभी एक और, जी हाँ दोस्तों, एक और नए ज़िले का रिजल्ट यहाँ पे आ चुका है। अभी तक कुल जो है यहाँ पे 12 जिलों का दोस्तों रिजल्ट आ चुका है। तो किस डिस्ट्रिक्ट का रिजल्ट यहाँ पे निकाला गया है, कैसे आपको रिजल्ट देखना है, कट ऑफ कितनी गई है, कितनी वैकेंसी है, कितने बच्चों को सेलेक्ट किया गया है, इस वीडियो में दोस्तों आपके लिए सारी इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं। तो दोस्तों पल पल की अपडेट के लिए हमारे साथ बने रहिए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि दोस्तों कोई भी नई अपडेट आएगी सबसे पहले आपको अपडेट यहाँ पे दी जाएगी। तो अभी आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो। चलिए आपको लेके चलते हैं जल्दी से वेबसाइट पर। अभी दोस्तों देखिए हमने जो है ऑफिशियली वेबसाइट ओपन कर रखी है। सबसे पहले आपको बता दें, वेबसाइट कभी-कभी दोस्तों काम नहीं कर रही है, सर्वर प्रॉब्लम हो रही है। लेकिन दोस्तों अभी आप लोग यहाँ पे देख सकते हो न्यू करके ऑप्शन आ चुका है और डिस्ट्रिक्ट बरेली का दोस्तों रिजल्ट यहाँ पे आ चुका है। जी हाँ दोस्तों, बरेली का रिजल्ट आ चुका है। एक बार मैं इसे रिफ्रेश कर देता हूँ। देखिए दोस्तों, आप लोग यहाँ पे आपके सामने वेबसाइट जो है दोस्तों लोड हो चुकी है। National health mission, department of health and family welfare, government of UP, UP NHM का दोस्तों ये ऑफिशियली वेबसाइट है। और आज है 7 दिसंबर और अभी अभी दोस्तों रिजल्ट आप लोगों का बरेली का आ चुका है। तो आप लोग क्या कर सकते हो, पीडीएफ को डाउनलोड कर लो। और देखिए अगर वेबसाइट काम नहीं कर रही है तो नीचे कमेंट कर दो। अगर वेबसाइट नहीं काम करेगी तो जो पीडीएफ का लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी जाएगी, वहाँ पे जाकर रिजल्ट को देख सकती हो। लेकिन अभी की नई अपडेट है। और ये दोस्तों जो रिजल्ट है देखिए 3 दिसंबर को ही बन चुका है और आज है 7 दिसंबर और 7 दिसंबर को पब्लिश की जा रही है। क्योंकि दोस्तों उधर जो है देखिए कुछ प्रॉब्लम हो रही थी वेबसाइट में, सर्वर डाउन चल रही थी वेबसाइट, जिसकी वजह से देखिए पब्लिश नहीं किए जा पा रहे थे आपके रिजल्ट। लेकिन आज दोस्तों शाम को और भी बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट का रिजल्ट आ जाएगा, बस थोड़ा सा आप लोग वेट करिए। अब यहाँ पे देखिए बरेली डिस्ट्रिक्ट का रिजल्ट आ चुका है। जैसे नीचे आओगे तो यहाँ पे देखिए document verification process district Bareilly का ये फाइनल लिस्ट है, जिसमें आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। और कुल अगर हम बात कर लेते हैं, पहली बात तो यहाँ पे देखिए टोटल यहाँ पे वेटिंग लिस्ट और फाइनल सिलेक्शन दी गई है और यहाँ पे बत्तीस वैकेंसी है। जी हाँ दोस्तों, बत्तीस वैकेंसी है और बत्तीस लोगों को फाइनल सिलेक्शन दी गई है, जिसमें आप लोग देख सकते हो दीपिका शर्मा, यहाँ पे इनकी जो कैटेगरी you are category है। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है, मोबाइल नंबर। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे मोबाइल नंबर इन्होंने दे दिया है, ये आप लोग देख सकते हो कितना यहाँ पे इन्होंने जो कितना गलत किया है। इसलिए बोल रहा हूँ कि मोबाइल नंबर यहाँ पे शो कर दिया है। बहुत सारे बच्चे इन्हें कांटेक्ट करेंगे तो मैं आपको बता दूँ, जी हाँ, आप जो है इनसे संपर्क ना करो, आप इनसे संपर्क ना करो। बट क्या करें, यहाँ मोबाइल नंबर देख सकते हो दे दिया है। तो UP NHM की ये बहुत बड़ी गलती है, क्योंकि यहाँ पे मोबाइल नंबर इन्होंने शो कर दिया है। बाकी आप लोग you are category में देख सकते हो कितनी कट ऑफ गई है, sixty four point ninety five, sixty five, sixty five, sixty four है, सिक्सटी सिक्स है, सिक्सटी एट परसेंट जो है इनका हाईएस्ट है। दीपिका शर्मा को यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया गया है। ऐसे करके ओबीसी कैटेगरी को यहाँ पे देख तो दोस्तों हम बात करते हैं, यहाँ पे थर्टी टू वैकेंसी है, जिसमें you are category में आ, कुल तेरह वैकेंसियाँ हैं और ओबीसी कैटेगरी में कुल नौ वैकेंसी हैं और एससी में दोस्तों कुल सात वैकेंसी, ईडब्ल्यूएस में कुल तीन वैकेंसी है। तो इसी तरह से देखिए तो you are category में जो है कितने बच्चों को वेटिंग लिस्ट में रखा गया है, तो कुल छब्बीस बच्चों को रखा गया है। मीन्स क्या है कि वन रेशियो टू के बेस पर जो है शॉर्टलिस्ट किया गया है। एक वैकेंसी है और दो लोगों को यहाँ पे एक वैकेंसी के दर पे वेटिंग लिस्ट में रखा गया है। तो you are category में जो है तेरह वैकेंसियाँ हैं और छब्बीस बच्चों को दोस्तों वेटिंग लिस्ट में रखा गया है। इसी तरह से यहाँ पे देखिए ओबीसी में कुल जो है नौ बच्चों को फाइनल सिलेक्शन दी गई है, जिसमें ओबीसी का यहाँ पे देखिए कट ऑफ सिक्सटी थ्री परसेंट है, sixty three point seventy six percent है। इसी तरह से sixty two point eighty two percent है और sixty one point eighty two percent है। तो अभी आप लोग यहाँ पे देख सकते हो sixty one point eighty two percent वालों को भी यहाँ पे ओबीसी में फाइनल सिलेक्शन दे दी गई है। थर्टी टू वैकेंसियाँ हैं। और इसी तरह से एससी कैटेगरी में देखिए sixty one point zero four percent, sixty point seventy two percent को भी यहाँ पे एससी में सिलेक्शन दे दी गई है। इसी तरह से देखिए जो मिनिमम कट ऑफ है सिक्सटी के समथिंग गई है। हाईएस्ट कट ऑफ जो है अगर you are category की बात करें तो सिक्सटी एट पॉइंट कुछ परसेंट गई है। आप लोग यहाँ पे देख लेना, क्लियर है। और you are category waiting list यहाँ पे देखिए तो जिनका sixty three point fifty one percent है। अब कुछ लोग बोलेंगे, अब, अब देखो बहुत सारे यहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है, लेकिन मैं दोस्तों सॉल्यूशन लेकर आने वाला हूँ। अभी काम चल रहा है, बस आप लोग कृपा बरसाए रहिए और मैं बता रहा हूँ आपको एक एक क्वेश्चन लेकर आऊँगा। जो भी आपको डाउट है कि सिलेक्शन कैसे हो रहा है, जो इसका कट ऑफ है किस तरह से तैयार किया गया है, एक्सपीरियंस के मार्क्स क्यों नहीं ऐड किए गए हैं, जिनका एक्सपीरियंस नहीं है फ्रेशर वालों को क्यों लिया गया है। मेरे पास एक्सपीरियंस है, मेरे पास बहुत मार्क्स हैं, मेरे 80 मार्क्स बन रहे थे, 75 मार्क्स बन रहे थे, परसेंट बन रहे थे, फिर भी मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ। ऐसे बहुत सारे मेरे पास क्वेश्चन आ रहे हैं। मैं एक एक करके एक स्पेशल वीडियो लेकर आऊँगा और ठोस सबूत के साथ है। इसके साथ ही अगर आपको कोई प्रॉब्लम होगा तो आपकी तरफ से सुनवाई भी की जाएगी, आगे हम बताएंगे आपको। जी हाँ, तो आप लोग थोड़ा वेट करिए। अब देखिए वेटिंग लिस्ट है दोस्तों यूआर कैटेगरी का और तेरह वैकेंसियां हैं जिसमें 26 बच्चों को वेटिंग लिस्ट में दोस्तों रखा गया है। इसी तरह से देखिए तो ओबीसी में कुल नौ वैकेंसी है और 18 बच्चों को वेटिंग लिस्ट में रखा गया है। वन रेशियो टू के बेस पर वेटिंग लिस्ट तैयार किया गया है। और मार्क्स यहाँ पे देखिए तो जिनके 59.70% है, 59.72% है, 59.94% है, इनको वेटिंग लिस्ट में रखा गया है ओबीसी में। इसी तरह से एससी कैटेगरी का देख सकते हो, 57% जिनका है, 57.26%, 57.50%, उनको भी यहाँ पे दोस्तों वेटिंग लिस्ट में रखा गया है एससी कैटेगरी में। और सात वैकेंसी है एससी में, चौदह बच्चों को वेटिंग लिस्ट के लिए रखा गया है। तीन वैकेंसी है मेरे ख्याल से। यहाँ पे हम देखते हैं O B S C category के वो चौदह बच्चों को यहाँ पे है। बाकी देखिए जो ई डब्ल्यू एस है इसमें छः है, तो ई डब्ल्यू एस में तीन वैकेंसियाँ हैं और छः बच्चों को वेटिंग लिस्ट में रखा गया है। और मैंने सोचा कि एस सी में है, लेकिन एस सी में दोस्तों सात वैकेंसियाँ हैं और चौदह बच्चों को वेटिंग लिस्ट में रखा गया है। तो बाकी बरेली डिस्ट्रिक्ट का रिजल्ट आ चुका है और भी जैसे डिस्ट्रिक्ट का रिजल्ट आएगा सबसे पहले आपको अपडेट मिल जाएगी। और सबसे बड़ी गलती इन्होंने क्या किया है, मोबाइल नंबर की जो यहाँ पे डिटेल्स है इन्होंने इस पीडीएफ में मेंशन कर दिया है। अब इसमें मेरी कोई गलती नहीं है, क्योंकि दोस्तों आपको बता दें, देखिए UP NHM की गलती है, UP NHM ने वेबसाइट पर पब्लिश कर दी है, अब कोई भी इसे एक्सेस कर सकता है। तो इसमें देखिए मेरी गलती नहीं है कि आपने वीडियो बना दिया है, मोबाइल नंबर शो कर दिया है आपको, लेकिन मेरी कोई गलती नहीं है, पीडीएफ मोबाइल नंबर शो कर रहा है। और ये दोस्तों UP NHM की गलती है, इन्होंने देखिए यहाँ पे वेबसाइट पर ही पब्लिश कर दिया है। तो बाकी जिन लोगों को सिलेक्शन हो चुका है उन सभी को हमारी तरफ से बधाई हो। थैंक यू दोस्तों, कैसा लगा वीडियो ज़रूर बताइएगा। जैसे ही कोई नई अपडेट आएगी और भी नए डिस्ट्रिक्ट का रिजल्ट आएगा, सबसे पहले आपको अपडेट मिल जाएगी। धन्यवाद।